Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Airports Authority of India AAI की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है AAI में, ये फ्रेंड्स आपके एडवर्टाइजमेंट नंबर E R slash zero one slash दो हज़ार बाईस है, जो कि फ्रेंड्स रिक्रूटमेंट रहेगी वेरियस पोस्ट के लिए इन AAI Eastern Region के लिए। यहाँ पर friends online application form invite किए गए हैं जिनका डोमिसाइल है जिन कैंडिडेट का वेस्ट बंगाल, बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, झारखंड, अंडमान निकोबार, आइसलैंड एंड सिक्किम के लिए। यही फ्रेंड्स इस पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें आपके जूनियर असिस्टेंट फायर के लिए और सीनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए वैकेंसी यहाँ पर जारी की गई है। इसमें फ्रेंड्स जो नंबर ऑफ पोस्ट है वो आपको यहाँ पर कैटेगरी वाइज देखने को मिल जाएंगी। आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें अप्लाई कर सकते हैं। छत्तीस हज़ार रुपये से एक लाख दस हज़ार रुपये सैलरी आपकी यहाँ पर रहेगी। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर देखिए कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं, साथ में आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया गया है। सीनियर असिस्टेंट इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए डिप्लोमा आपसे रिक्वायर्ड किया गया है, साथ में दो साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड रहेगा। सीनियर असिस्टेंट अकाउंट के लिए आपके पास यहाँ पर ग्रेजुएट जिसमें बीकॉम अगर आपके पास है तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा, साथ में कंप्यूटर ट्रेनिंग कोर्स आपके पास होना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड रहेगा। अगर बात करें फ्रेंड्स जूनियर असिस्टेंट फायर के लिए तो टेंथ साथ में तीन साल का approved regular diploma mechanical, automobile या फायर में, और साथ में फ्रेंड्स आपके पास यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। या फ्रेंड्स आपने ट्वेल्थ पास किया हुआ है रेगुलर स्टडी के साथ पचास परसेंट मार्क्स में तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, पर आपके पास यहाँ पर लाइसेंस जो है रिक्वायर्ड रहेगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स एलिजिबिलिटी कंडीशंस को आप चेक कर लीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में अप्लाई का, जहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। बात करेंगे अब यहाँ पर इसके फॉर्म कैसे आप अप्लाई करेंगे। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है जहाँ से आप इसमें आवेदन करेंगे। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस को चेक कर लेना है। इसके बाद आप यहाँ से इसे डिक्लेयर करेंगे और सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए लॉगिन का ऑप्शन है और एक साइन अप का ऑप्शन है। तो आप सबसे पहले साइन अप करेंगे, इसके बाद आप लॉगिन कर पाएंगे। साइन अप पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स जो इंस्ट्रक्शंस हैं इनको आप कंप्लीट होने दें। कंप्लीट होने के बाद इस डाटा को आप क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले है डोमिसाइल स्टेट, आपका डोमिसाइल कौन से स्टेट में है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद पोस्ट, किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना होगा आपका नाम। तो फ्रेंड्स पूरा नाम आप यहाँ पर मेंशन करेंगे।
आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर और आपकी जो मेल आईडी है वो आपको एंटर करनी होगी और ये फ्रेंड्स दो दो बार आप यहाँ पर एंटर करेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने अभी सिर्फ सैंपल के तौर पर डाटा जो है वो एंटर कर दिया है, मोबाइल नंबर, मेल आईडी और एक कैप्चा कोड अब आपको यहाँ पर फिल करना होगा और ये सब डिटेल्स आपकी सही है तो आप यहाँ से इसे सबमिट कर सकते हैं। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपको जो है आपकी डिटेल्स मिल जाएंगी, साथ में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा click here to fill application form का। तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना होगा एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। अगर आप मोबाइल से फिल कर रहे हैं और ये ऑप्शन आपका नहीं आता है उस कंडीशन में फ्रेंड्स आपको डाउनलोड करना होगा Puffin browser. Puffin browser friends आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स आप जब इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो उसमें फ्रेंड्स एक ऑप्शन होता है जिसमें फ्रेंड्स आप उसे डेस्कटॉप मोड में कन्वर्ट कर सकते हैं अपने ब्राउजर को। तो ब्राउजर में जो ऑप्शन है डेस्कटॉप मोड को कन्वर्ट करने का, उसमें जैसे ही आप कन्वर्ट करेंगे आपको click here to fill application form का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बाद ही फ्रेंड्स आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस को कंप्लीट होने दें। इंस्ट्रक्शंस कंप्लीट होने के बाद आप फ्रेंड्स अब इसमें अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको स्क्रॉल करना है। आपको फ्रेंड्स आपका जो एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर है वो आपको मिल जाएगा। जेंडर आपको सेलेक्ट करना होगा, एग्जाम सेंटर आपको चूज करना होगा, तो इनमें से जो भी एग्जाम सेंटर आप चूज करना चाहें वो आप कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स एग्जाम सेंटर देखिए दो मैंडेटरी है, तीसरा आप चूज करना चाहें तो कीजिए, नहीं तो आप ब्लैंक छोड़ देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए मैरिटल स्टेटस ऑप्शन है, तो मैरिटल स्टेटस आप सेलेक्ट करेंगे। कैटेगरी आपकी जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हम ओबीसी से फॉर्म को फिल कर कर चेक करेंगे। इसके बाद है DOB means date of birth, तो आप इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपका एज क्राइटेरिया तीस सितंबर को काउंट होकर आ जाएगा। एक्स सर्विसमैन है तो यस कीजिए, अपनी डिटेल्स प्रोवाइड कीजिए, नहीं तो नो कर सकते हैं। डिपेंडेंट है, ex serviceman killed in action के, एआई डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हैं, या फ्रेंड्स आपने एक साल का अप्रेंटिसशिप AAI में अगर किया हुआ है तो आप यस कर सकते हैं, अपने अप्रेंटिसशिप नंबर को प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप नो करेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी देखिए जो डाटा है वो कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद आपको सबसे पहले देना है आपका फादर नेम, तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका फादर नेम और उसके बाद आपका मदर नेम आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। ये एंटर करने के बाद नीचे आपको आना है और यहाँ पर है आपका प्रेजेंट एड्रेस, मतलब प्रेजेंट में आप जहाँ पर रहते हैं तो पूरा एड्रेस आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। कंट्री आपको सेलेक्ट करनी है, स्टेट आपको सेलेक्ट करना है, इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स अपना पिन कोड आप देंगे। नीचे है फ्रेंड्स आपका परमानेंट। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर दोनों सेम है तो आप सेम एंट्री कर सकते हैं और अगर ये अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री भी कर सकते हैं अपने एड्रेस की और उसके बाद ही आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स डाटा सेव होने के बाद अब आपको क्वालिफिकेशन की एंट्री करनी है। सबसे पहले है आपके बोर्ड का नाम, तो आप अपने जो बोर्ड का नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपका ईयर ऑफ पासिंग जो है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, आपने इसको कब पास किया है तो वो आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद है आपका इंस्टीट्यूट नेम, मतलब कहाँ से आपने इसको पास किया है, किस स्कूल से, उसकी जानकारी आपको देनी होगी। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में फ्रेंड्स आपने कौन कौन सी सब्जेक्ट पढ़ी है तो आप इस तरह से अपनी सब्जेक्ट्स की एंट्री कर सकते हैं, या फ्रेंड्स आप चाहें तो ऑल जनरल सब्जेक्ट यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर परसेंटेज ऑफ मार्क्स की आपको एंट्री कर देनी होगी। इसके बाद है टेन प्लस टू। अब आप टेन प्लस टू पास आउट है तो सेम आपको फ्रेंड्स यहाँ पर बोर्ड का नाम, आपके स्कूल का नाम, आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या है, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, तो ये फ्रेंड्स बेसिक जानकारी है जो कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देनी होगी। तो ये फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर एंट्री करने के बाद फ्रेंड्स नीचे है एसेंशियल का ऑप्शन। एसेंशियल क्या है, उस पोस्ट के लिए मैंडेटरी जो क्वालिफिकेशन है। अब ये आप अपेयरिंग है या पास है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। डिग्री नेम में फ्रेंड्स या तो आपके पास तीन साल का रेगुलर डिप्लोमा है तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें आप स्पेशलाइजेशन मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल या फायर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यूनिवर्सिटी का या बोर्ड का नाम, आपका ईयर ऑफ पासिंग और परसेंटेज आप एंटर करेंगे। अगर फ्रेंड्स आपने ट्वेल्थ पास आउट है तो ट्वेल्थ सेलेक्ट कर सकते हैं। स्पेशलाइजेशन का ऑप्शन में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ये ऑप्शन जो है सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, आप इसे ब्लैंक ही छोड़ देंगे, आप यहाँ पर इसे सेलेक्ट ही छोड़ सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर बोर्ड का नाम देना है, ईयर ऑफ पासिंग देना है, परसेंटेज ऑफ मार्क्स देना है। नीचे फ्रेंड्स आपको मिलेगा डिटेल्स का। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो एसेंशियल है जिसमें आपसे पूछा गया है आप पोजेस करते हैं valid heavy vehicle driving licence, या फ्रेंड्स आपके पास है वैलिड मीडियम व्हीकल लाइसेंस जो कि फ्रेंड्स कम से कम एक साल पहले इशू हुआ है इस एडवर्टाइजमेंट से, या फ्रेंड्स आपके पास जो है लाइट व्हीकल लाइसेंस है जिसमें फ्रेंड्स आपके पास दो साल पहले का कम से कम ये होना चाहिए। तो ये फ्रेंड्स जानकारी अब आपको अपने अकॉर्डिंग है सेलेक्ट करनी है। अगर आपके पास हैवी लाइसेंस है तो फ्रेंड्स ऑटोमेटिक आप यहाँ पर आपके पास अगर लेटेस्ट भी है तो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास मीडियम व्हीकल लाइसेंस है तो आपके पास एक साल पहले का होना चाहिए, अगर लाइट व्हीकल है तो दो साल पहले का होना चाहिए। तो वो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। Computer science as a subject आपने ट्वेल्थ लेवल में पढ़ा है नहीं पढ़ा है आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। एनसीसी का सर्टिफिकेट है या नहीं है, आपके पास कोई एक्सपीरियंस है या नहीं है, basic fire fighting training course आपने किया हुआ है नहीं किया हुआ है। इसके अलावा फ्रेंड्स सब फायर ऑफिसर जो कोर्स है वो आपके पास है या नहीं है, आप उसकी जानकारी देंगे। इसके अलावा कोई एक्सपीरियंस है तो आप उसकी जानकारी यहाँ पर दे सकते हैं। इसके लिए आप प्लस पर क्लिक करेंगे और अपने एक्सपीरियंस की जानकारी प्रोवाइड करेंगे। कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो ब्लैंक छोड़िए और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट यहाँ से कर दीजिए। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स डाटा आपकी सेव हो जाएगी। डाटा सेव होने के बाद फीस आपको यहाँ पर शो हो जाती है। अब आपको देखिए फोटो अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन अपलोड करना है। अब आपके पास कोई यहाँ पर फ्रेंड्स एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आप दे सकते हैं, आपका कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है। तो जो भी स्टार लगा हुआ है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। क्लिक here to पर क्लिक करेंगे तो फाइल साइज आपको मिल जाएगा। Photo and sign JPG format में आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं। सौ एम बी से सौ के बी से कम साइज होना चाहिए। क्वालिफिकेशन के लिए फ्रेंड्स आप पीडीएफ जेपीजी फॉर्मेट यूज कर सकते हैं, एक एमबी से कम साइज आपको यहाँ पर रखना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट्स अपलोड होने के बाद आपको नीचे आना है, डिक्लेरेशन में फ्रेंड्स एक कैप्चा कोड देना है, I agree करना है और उसके बाद प्रीव्यू चेक करना है। प्रीव्यू से अगर आप सेटिस्फाई हैं तो उसके बाद ही आप यहाँ से इसे सबमिट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस डाटा को एग्री करेंगे। एग्री करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने जो स्टेट बैंक का कलेक्ट सिस्टम है ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए या तो आप नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं एसबीआई की, या फ्रेंड्स आप डेबिट कार्ड या रुपे कार्ड या फिर आप यहाँ पर क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकते हैं या फिर यूपीआई यूज़ कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन आपको लगता है जिससे आप पेमेंट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स डाटा को आपको यहाँ पर कंफर्म करना है और कंफर्म करने के बाद आपके सामने जो बिल डेस्क है ये ओपन हो जाएगा। बिल डेस्क ओपन होने के बाद अपने कार्ड के डिटेल्स को आप यहाँ फिल करेंगे और उसके बाद पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे पेमेंट करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जब आपका पेमेंट यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा your application form has submitted successfully, मतलब आपका जो फॉर्म है वो फाइनली सबमिट हो गया है। यहाँ पर राइट हैंड साइड में आपको ऊपर देखिए ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसका जो प्रिंट आउट है वो सेव कर कर अपने पास रख लेंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की Airports Authority of India AAI का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में हमने इस वीडियो में बात की। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये अपडेट पसंद आई है और आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो friends like subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.